Welcome to Steno Dictation. Dictation पाँच सेकंड बाद शुरू होगा। Ready start. लोकसभा में मंगलवार को वित्त वर्ष 2022-23 का प्रस्तावित बजट पेश कर वित्त मंत्री ने स्पष्ट संदेश दे दिया है कि सरकार रियायतों के रास्ते पर नहीं, बल्कि सुधारों के रास्ते पर चलेगी। प्रस्तावित बजट अर्थव्यवस्था की तात्कालिक जरूरतों से ज़्यादा आने वाले 25 साल को ध्यान में रखकर बनाया गया है। जाहिर है, बजट में सारा जोर ऐसे सुधारों और उपायों पर केंद्रित है जो दूरगामी और स्थायी नतीजे देने वाले हों। इसके लिए ढांचागत विकास परियोजनाओं को रफ्तार देने की बात है। सड़क, रेलवे, हवाई अड्डा, बंदरगाह, सार्वजनिक परिवहन, जलमार्ग और आपूर्ति श्रृंखला को मजबूत बनाने पर काम होगा। इसके अलावा पच्चीस हजार किलोमीटर राष्ट्रीय सड़कें बनाने, नदियों को जोड़ने और 400 वंदे भारत ट्रेनें तैयार करने का काम भी इसमें शामिल है। कहा गया है कि इन कदमों से रोजगार के मौके भी बनेंगे, पर बजट में इस समस्या का कोई फौरी समाधान नजर नहीं आ रहा कि मौजूदा बेरोजगारी से कैसे निपटें। इन सारे कामों के लिए बजट में पूंजीगत खर्च में पैंतीस फीसद की बढ़ोतरी कर इसे सा, साढ़े सात लाख रुपए करने का प्रस्ताव है। ढांचागत क्षेत्रों के विकास में भारत की स्थिति वैसे भी कोई संतोषजनक नहीं है, इसलिए इन सब पर खर्च की जरूरत से इनकार नहीं किया जा सकता। गौरतलब है कि हम ऐसे संकट भरे दौर से गुजर रहे हैं जिसमें अर्थव्यवस्था को पटरी पर लाने के लिए न सिर्फ दूरगामी उपायों बल्कि तात्कालिक उपायों की जरूरत कहीं ज़्यादा महसूस हो रही है। उस लिहाज से देखा जाए तो जनता को फौरी राहत देने वाले बंदोबस्त कहाँ हैं। आयकर में कोई राहत नहीं देकर सरकार ने नौकरी पेशा तबके और मध्य वर्ग को निराश ही किया है। इससे यह साफ हो गया है कि सुधार की दीर्घकालीन कोशिशों में कड़वी गोली तो मध्य वर्ग को ही खानी पड़ेगी।
करदाताओं का दायरा बढ़ाने के उपायों पर कुछ होता नहीं दिख रहा। हाँ, प्रस्तावित बजट में बैंकिंग और वित्तीय क्षेत्र के डिजिटलीकरण की दिशा में तेज़ी से बढ़ने की बात साफ़ है और डिजिटल करेंसी शुरू होगी। इसके अलावा देश के 75 जिलों में डिजिटल बैंकिंग इकाइयाँ शुरू की जाएँगी। भले आभासी मुद्रा को कानूनी वैधता प्रदान न की गई हो, पर उससे होने वाली कमाई पर तीस फ़ीसद का कर लगाकर सरकार ने अपनी मंशा साफ़ कर दी है। बजट किसानों को भी उतना ही निराश करने वाला है जितना कि मध्य वर्ग को। कहने को बजट में कृषि क्षेत्र के लिए योजनाओं का अंबार है, किसानों को हाईटेक बनाने पर ज़ोर है, पर 80 फ़ीसद से ज़्यादा किसान इतने छोटे और निर्धन हैं कि खेतों में ड्रोन से छिड़काव करने की तकनीक की बात उनके लिए बेमानी लगती है। इस समस्या पर कोई गौर होता नहीं दिख रहा कि किसानों को उनका बकाया कैसे दिलवाया जाए। अभी भी पश्चिमी उत्तर प्रदेश के गन्ना किसानों का पिछले सत्र का लगभग डेढ़ हज़ार करोड़ और चालू सत्र का करीब सात हज़ार करोड़ रुपए बकाया है। ऐसे में किसान बजट से कैसे खुश होगा? हाँ, रक्षा क्षेत्र को आत्मनिर्भर और मज़बूत बनाने के लिए सरकार ने रक्षा बजट बढ़ाकर सवा पाँच लाख करोड़ रुपए कर दिया है। आने वाले वक्त में चुनौतियाँ कम नहीं हैं। पैसे का संकट है। हालात को देखते हुए सरकार विनिवेश का लक्ष्य घटाकर अब मात्र अठहत्तर हज़ार करोड़ रुपए पर ले आई है, जो पिछली बार पौने दो लाख करोड़ रुपए था। बजट को भले दूरगामी विकास वाला बताया जा रहा हो, लेकिन अगर महँगाई, बेरोजगारी जैसी समस्याओं का जल्द इलाज न हो पाए तो ऐसा विकास किस काम का। कोरोना संकट के बीच आया एक और आम बजट इसलिए विशेष रूप से उल्लेखनीय है।
क्योंकि मोदी सरकार ने देश के आर्थिक भविष्य को सुधारने पर ध्यान दिया, न कि लोकलुभावन योजनाओं के ज़रिए फौरी वाहवाही पाने अथवा कोई राजनीतिक लाभ उठाने की कोशिश की। यह कदम एक ऐसे समय उठाया गया जब राजनीतिक दृष्टि से सबसे अहम राज्य उत्तर प्रदेश समेत पाँच राज्यों के चुनाव होने जा रहे हैं और उन्हें लघु आम चुनाव की भी संज्ञा दी जा रही है। स्पष्ट है कि सरकार ने चुनावी राजनीतिक हितों के आगे अर्थव्यवस्था को सशक्त करने के दूरगामी लक्ष्य पर न केवल ध्यान केंद्रित किया, बल्कि यह भी रेखांकित किया कि उसका उद्देश्य दो तक भारत को एक समर्थ, सक्षम देश के रूप में सामने लाना है। यह न केवल सरकार के आत्मविश्वास को प्रकट करता है, बल्कि यह भी इंगित करता है कि उसे यह भरोसा है कि देश की जनता उसकी ओर से उठाए जाने वाले कदमों का अनुमोदन करेगी। निस्संदेह अर्थनीति राजनीति से विरत नहीं हो सकती, लेकिन उसे इसका बंधक भी नहीं बनना चाहिए। यह सही है कि बजट में मध्य वर्ग को कोई वैसी राहत नहीं मिली जिसकी अपेक्षा की जा रही थी, लेकिन यह महत्वपूर्ण है कि सरकार ने पूंजीगत व्यय में भारी भरकम व्यय करने की योजना बनाई। उसके साकार होने से अंततः आम आदमी को ही लाभ मिलेगा। इसके साथ साथ अर्थव्यवस्था को भी गति मिलेगी। अर्थव्यवस्था को गति देने का काम शहरीकरण की उन योजनाओं को आगे बढ़ाने से भी होगा, जिनका विवरण बजट में दिया गया है। शहरीकरण को प्राथमिकता देना समय की मांग है और ज़रूरत भी, क्योंकि आगामी कुछ वर्षों में देश की करीब 50 प्रतिशत आबादी शहरी क्षेत्रों में निवास करेगी। हमारे शहर न केवल आबादी के बढ़ते बोझ का वहन करने की क्षमता से लैस होने चाहिए, बल्कि उनमें विश्व स्तरीय सुविधाएँ भी होनी चाहिए। जैसे जितना ज़रूरी यह था कि शहरों को संवारने पर ध्यान दिया जाए, वैसे ही यह भी कि गाँवों को और अधिक उन्नत एवं सुविधा संपन्न बनाया जाए।
बजट रोज़गार सृजन की संभावनाओं को भी जगा रहा है। सरकार को यह सुनिश्चित करना होगा कि ये संभावनाएँ जगी रहें। बजट भाषण में वित्त मंत्री ने न्यूनतम समर्थन मूल्य अर्थात एमएसपी जारी रहने का उल्लेख करते हुए जिस तरह यह रेखांकित किया कि इस मद में दो दशमलव तीन सात लाख करोड़ रुपए का प्राविधान किया गया है, वह यही बताता है कि सरकार ने उस दुष्प्रचार की हवा निकालना आवश्यक समझा, जिसके तहत कुछ कथित किसान नेताओं के साथ कई विपक्षी नेता यह झूठ फैलाने में लगे हैं कि यह सरकार एमएसपी खत्म करने का इरादा रखती है। इस पर हैरानी नहीं कि विपक्ष को बजट रास नहीं आया। वह सदैव इसी तरह की नकारात्मक प्रतिक्रिया से लैस दिखता है और यही कारण है कि जनता उसकी आलोचना पर उतना ध्यान नहीं देती जितना उसे देना चाहिए। स्टॉप।